जय हिंद सभी फौजियों को। 17 अप्रैल आर्मी परीक्षा Original Paper करेंगे, जिसमें कि आज हमारा Shift-2 में आए हुए सवाल अभी हम लोग देखने जा रहे हैं। Shift-2 में आए हुए सारे क्वेश्चंस को करेंगे। आर्मी जीडी पेपर अभी कंटिन्यू चल रहा है, आप सब जान रहे हैं, रोज तीन तीन शिफ्ट में अभी लगातार पेपर होने वाली है 22 तारीख तक केवल आर्मी जीडी की, तो कंटिन्यू रहेंगे। और Shift-2 का अभी क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। Shift-1 का पेपर इससे पहले आपको करवा दिया गया है, तो जिन्होंने भी नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है मैंने, उसमें से जाके सब कुछ देख सकते हो, ठीक है। तो चलो शुरू करेंगे। बिल्कुल ये सवाल आए हैं आपके पेपर में, एआरओ के मिक्स क्वेश्चन रहेंगे, अलग-अलग एआरओ के अलग-अलग मिक्स क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे आपको, तो कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। बस आप सबको एक काम करना है कि जितना ज़्यादा शेयर हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए और जितना ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकते हैं पहुंचाइए। सभी को बताइए कि यह पेपर आपके इंडियन आर्मी के एग्जाम में आ रहा है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। सभी लोग को क्लास को, सेशन को लाइक कर लेना है और जिन्होंने भी अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लीजिएगा, ताकि आपके आने वाले परीक्षा में भी ऐसा ही क्वेश्चन आता रहे, वो सब आपको बताया जा सके। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करेंगे आपका। क्वेश्चन नंबर वन देखो यहाँ पर क्या मिला है आपको, ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि 2010 में फुटबॉल विश्व कप किसने जीता था? Who won the football world cup in 2010? रूस, फ्रांस, इंग्लैंड या फिर स्पेन। चलिए जल्दी से आंसर करना और सबको बताना है 2010 में जो है फुटबॉल विश्व कप किसके द्वारा जीता गया। 2010 में फुटबॉल विश्व कप को किसने जीता? तो 2010 में जो फुटबॉल विश्व कप है यह देखो स्पेन ने जीता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल देखो क्या पूछा गया आपका कि विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? Which is the largest continent in the world? Asia, Australia, Antarctica या फिर यूरोप। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप क्या है? चलिए बिल्कुल सही आंसर आना चाहिए सबका, सभी लोग पढ़ रखे हैं। देखो एक एक सवाल पढ़ाया हुआ पूछा है, हर एक सवाल पढ़ाया हुआ आपके पेपर में पूछा गया है। और जो मैंने ई बुक दिया था उसमें तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस थे, हर एक क्वेश्चन मैच कर रहे हैं। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया, ठीक है। और यही अगर सबसे छोटा बोलेगा तो आप सब जानते हो ऑस्ट्रेलिया, ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला सवाल यहाँ पर देखो दिया हुआ है आपको, क्या पूछा गया कि बिहार के राज्यपाल का नाम क्या है? What is the name of the governor of Bihar. याद रखेंगे जिनका भी एग्जाम अभी 17 से 26 अप्रैल के बीच में आर्मी का एग्जाम देना है जिनको भी, वो लोग सभी के सभी खास करके मुख्यमंत्री का नाम, ठीक है, इसके साथ साथ राज्यपाल का नाम और वर्तमान मंत्रियों का नाम, ठीक है, केंद्र के, ये सब चीज़ पढ़ लीजिएगा क्योंकि पूछा जा रहा है अभी लगातार। देखो कहीं महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री पूछा गया है, बिहार का पूछा गया है, तो छत्तीसगढ़ का पूछा गया है, गुजरात का पूछा गया है, लगातार पूछा जा रहा है मुख्यमंत्री, राज्यपाल और मंत्रियों का नाम, ये सब पढ़ लेना क्योंकि आ रहा है, ठीक है।
बिहार के राज्यपाल का नाम क्या है? तो याद रखना है ये है देखो सीपी राधाकृष्णन, ठीक है, सीपी राधाकृष्णन नहीं, याद रखनी है, ये है देखो राजेंद्र विश्वनाथ, ठीक है, राजेंद्र विश्वनाथ जो है यह देखो आपके बिहार के राज्यपाल जी हैं, ठीक है। और सीपी राधाकृष्णन ये याद रखना ये अभी झारखंड के बने हैं, ठीक है। और सत्यपाल मलिक जो है ये जम्मू कश्मीर के रह चुके हैं, ठीक है, और राज्यपाल। तो सबको ध्यान में रखिएगा, पूछा जा सकता है क्योंकि आ रहा है तो सबको ये सब पढ़ लेना। क्या सवाल है कि भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? When was the first census in India? देखो बच्चे फ़ोन कर करके सवाल बता रहे हैं पर उनका ऑप्शन ज़्यादातर अच्छे से नहीं बता पा रहे हैं। तो याद रखिएगा भारत में जो पहली बार जनगणना है ये हुई थी 1871 में, ठीक है, ध्यान में रखेंगे सबको ही। आपका 1871 में भारत में पहला जनगणना हुआ था और 1881 में पहला संपूर्ण जनगणना हुआ था, ठीक है। 1871 1872 के बीच में हुआ था ये पहला बार जनगणना और 1881 में संपूर्ण जनगणना हुआ था। तो क्या सवाल पूछा जा रहा है वह देखना होगा, ठीक है, क्या क्या ऑप्शन दिया गया है, बाकी सवाल यही था आपका। चलिए अगला सवाल पूछा गया है देखो यहाँ पर आपसे कि भारत में राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु कितनी है। बहुत बार मैंने आपको पढ़ाया, जो मैंने आपको ई बुक दिया है उसमें भी ये सारे के सारे सवाल दिए हुए हैं। भारत में राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु कितनी है, सेम सवाल मैं आपको बहुत बार करवा चुका हूँ। तो भारत में राष्ट्रपति बनने की आयु सबको ही जानते हो कितना है, 35 वर्ष है। और केवल राष्ट्रपति का ही 35 वर्ष नहीं है, बल्कि नोट कर लीजिए क्योंकि पूछा जा रहा है उम्र, उपराष्ट्रपति बनने का भी आयु इतना ही है या फिर राज्यपाल बनने का भी न्यूनतम आयु इतना ही है, उपराज्यपाल बनने का न्यूनतम आयु पूछे तो ये भी इतना ही है। और 25 साल आयु है, याद रखना है सबको ही को देखो मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री बनने के लिए, ठीक है, ध्यान में रखिएगा क्योंकि पूछा जा रहा है हर एक सवाल आपका। चलो अगला सवाल देखो यहाँ पर क्या पूछा गया आपसे। ये सवाल पूछा गया कि 2023 में गुजरात की पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी। देखो रिसेंट में जितनी भी नियुक्तियां हुई हैं उन सबको पढ़ लीजिएगा, सबको रिसेंट का नियुक्ति, जिनको भी रिसेंट में 2023 में जिनको भी ज्वाइन करवाया गया है आपका जनवरी से लेके आपका जो है देखो यहाँ पर मार्च तक का कंप्लीट जितनी भी नियुक्तियां हुई हैं, खासकर बड़े-बड़े कोई कंपनी का नियुक्ति ये सब नहीं, बड़ा-बड़ा जो भी सरकारी पद पर नियुक्ति हुआ है उसको पढ़ लीजिएगा सबको, ठीक है। तो ये सवाल अभी के लिए आपका होमवर्क है, जरा कमेंट में करो और बताओ कमेंट बॉक्स में कि 2023 में गुजरात की पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखो आपसे क्या पूछा गया। यह पूछा गया है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, which is the longest river of India. बहुत बार मैंने आपको पढ़ाया है ये वाला सवाल, हमेशा मैंने बनवाया और जो ई बुक दिया उसमें भी देखो दिया हुआ है भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो ये है देखो गंगा, ठीक है। बी वालों का जवाब बिल्कुल सही है, बहुत अच्छे। चलिए अगला सवाल देखो यहाँ पर क्या आपसे पूछा गया कि बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर की ध्वनि कौन सुन सकता है? Who can hear sound above twenty thousand hertz. बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर की ध्वनि को किसके द्वारा सुना जा सकता है? तो याद रखिएगा, ये देखो अलग अलग ऑप्शन है अलग अलग जगहों पर, याद रखना कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़, ये सब जो हैं बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर की ध्वनि को अच्छे से सुन सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखो यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया। अगला सवाल पूछा इन्होंने कि पेनिसिलिन की खोज किसने की? Who discovered penicillin? Leeuwenhoek, अरस्तु, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, डी में है नन ऑफ these. Penicillin का खोज किसके द्वारा किया गया? आपका जो आविष्कार एवं आविष्कारक है जो आपका बायोलॉजी वाला, उसको सब कोई पढ़ लेना। ये वाला टॉपिक मैंने सबको पढ़ा दिया था, आविष्कार एवं एवं आविष्कारक बायोलॉजी का सेक्शन से जो होता है। और ये देखो पढ़ाया हुआ सवाल है, इस टॉपिक को मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। पेनिसिलिन का खोज किसने किया, बहुत बार मैंने आपको बनवाया है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया है, ठीक है। तो सी वालों का जवाब सही है। चलो जी, दस नंबर सवाल है यहाँ पर आपका कि दिल्ली किस नदी के तट पर है? Delhi is the bank of which river. बहुत बार मैंने बनवाया, हमेशा मैं बोलता हूँ कि ये सवाल तो आना ही आना है। इंडियन आर्मी का पेपर देने जाओ और यह सवाल ना आए ऐसा नहीं होगा। और देखो आगे जिनका भी पेपर होने वाला है उनमें ये सवाल रिपीट होने वाले हैं, ठीक है, कुछ सवाल रिपीट जरूर होंगे, तो इसीलिए सभी लोग नोट करते चलना, याद करते चलना और इस जिस जिस टॉपिक से सवाल पूछा जा रहा है उन सभी टॉपिक को पढ़ते जाना। दिल्ली किस नदी के तट पर है? तो दिल्ली देखो यमुना नदी के तट पर है, ठीक है। चलो अगला सवाल करेंगे। अगला सवाल देखो क्या दिया हुआ, पूछा गया था कि पित्तरस का निर्माण कहाँ पर होता है? Where is bile juice made. याद रखिएगा कि ये जो क्वेश्चन है ये किसी एक एआरओ का नहीं है, अलग अलग एआरओ का है, एआरओ मिक्स क्वेश्चन है, क्योंकि अलग अलग बच्चों ने कॉल किया है अलग अलग एआरओ से, तो उनके सवालों को यहाँ पर रखा गया है। पित्त रस का निर्माण कहाँ पर होता है? तो याद रखनी है यकृत में होता है, ठीक है, लीवर में होता है, ध्यान रखेंगे सब कोई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल देखो आपसे क्या पूछा गया है। अगला सवाल आपका आया सेकेंड शिफ्ट का पेपर में कि एकनाथ शिंदे का संबंध किस राज्य से है? Eknath Shinde belongs to which state? Goa, UP, Maharashtra या फिर पश्चिम बंगाल। एकनाथ शिंदे का संबंध किस राज्य से है? जो एकनाथ शिंदे हैं ये कौन से राज्य से संबंधित हैं? तो इनका संबंध आप सब जानते हैं महाराष्ट्र से है। ये महाराष्ट्र राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अच्छा एक चीज याद रखिएगा कि उद्धव ठाकरे जी से भी जुड़ा हुआ सवाल पूछा गया है, उद्धव ठाकरे जी से, तो सबको ध्यान में रखोगे। क्या सवाल आया है वो बच्चे अच्छे से बता नहीं पाए थे, पर क्लियर रखनी है, पूछा गया है। चलिए अगला सवाल था कि सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? Which acid is found in vinegar? Acetic अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल या फिर मेथेनॉल। सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? जो सिरका है इसमें कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? सिरका में पाए जाने वाला अम्ल कौन सा है? तो ये अम्ल है देखो एसिटिक अम्ल।
ये अम्ल है देखो आपका एसिटिक एसिड, ठीक है, ध्यान में रखेंगे सबको ही। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपका है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है। अगला सवाल क्या पूछा गया है कि बर्फ का पानी बनना कौन सा परिवर्तन है। ऐसा ही कुछ सवाल था जो कि बच्चे ने बताया। What is the change of becoming ice water, भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, ए और बी दोनों, डी में है नन ऑफ दी। चलिए सही जवाब क्या होगा, भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, इससे जुड़ा हुआ सवाल इंडियन आर्मी पूछ रही है। सभी लोग पढ़ के जाना इस टॉपिक को। जो मैंने ई बुक दिया था, जो ई बुक आप लोगों ने बाई किया था, उसमें ये वाला सवाल दिया हुआ था नोट बनाकर, और देखो पूछा गया, हर एक सवाल ई बुक में से आ रखा है। बर्फ का पानी बनना कौन सा परिवर्तन है, तो यह देखो आपका जो है कौन सा परिवर्तन है। चलिए जी क्या होगा, बर्फ का पानी बनना कौन सा परिवर्तन होता है, बर्फ का जो पानी बनना है ये किस परिवर्तन के तहत आता है। चलो देखते हैं किसका किसका आ रहा है, क्या आंसर कर रहे हो, ठीक है। तो चलो ये भी सवाल आज आपके लिए होमवर्क, दो क्वेश्चन होमवर्क रहेगी, देखते हैं बता पाते हो कि नहीं। रासायनिक परिवर्तन, जिनका भी एग्जाम कल है या एक दो दिन बाद है, उनको तो सवाल आना ही चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये मैंने पढ़ाया भी था, अपने जो ई बुक दिया था पीडीएफ फॉर्मेट में उसे मैंने बताया था। तो चलो देखते हैं कौन कौन कर पाते हो, कौन सा परिवर्तन है, ठीक है। चलो जी अगला सवाल है कि सिंधु नदी का उद्गम स्थल कौन सा है, which is the origin of Indus river. तो ये देखो अमरकंटक का पठार होता है, ठीक है, अमरकंटक का पठार, याद रखिएगा सबको, इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है सब लोग को, अमरकंटक, ठीक है, अमरकंटक का पठार होता है, सबको याद रखेंगे। अभी देखो यमुना नदी का भी पूछा गया, तो यमुना नदी देखो यमुनोत्री की भाग होती है, ठीक है, यमुनोत्री। तो उद्गम स्थल वाला सवाल आ रहा है, नदियों का पढ़ के जाना है ये वाला टॉपिक सब लोग को, सब लोग को ध्यान में रख के जाना है, पढ़ लीजिएगा सबको ही। चलिए अगला सवाल आपका देखो पूछा गया है, वायुमंडल में एन टू मतलब नाइट्रोजन कितना प्रतिशत है। बहुत बार मैंने पढ़ाया है सबको, हर बार मैंने बताया था। क्या होगा, वायुमंडल में नाइट्रोजन होता है देखो अठहत्तर प्रतिशत, ये पहला पायदान पर है सबसे ज्यादा गैस होने के मामले में। सेकेंड नंबर पर सबसे ज्यादा कौन सा गैस है हमारे वायुमंडल में, तो याद रखिएगा ये ऑक्सीजन है। कितना प्रतिशत, तो इक्कीस प्रतिशत। सब लोग को नोट करते चलना है, सब लोग को क्लियर रखना है। चलो जी अगला सवाल आपसे देखो पूछा गया है कि अमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है, which acid is found in stomach. बहुत बार मैंने बताया है, चलो जल्दी से जवाब दोगे और सबको बताओगे अमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है, अमाशय में कौन सा अम्ल होता है, तो अमाशय में पाए जाने वाला अम्ल है देखो आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ऑप्शन बी सही होगा, बी वालों का जवाब जो है सही है। चलो जी अगला सवाल यहाँ पर देखो आपसे क्या पूछा गया है कि राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है। राज्यसभा का पदेन सभापति पढ़ाया हुआ सवाल है, मैंने पहले भी आपको बताया है। राज्यसभा के अध्यक्ष, राज्यसभा के पदेन सभापति कौन होते हैं, तो यह देखो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं।
वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, ठीक है। सी वालों का जवाब सही है, सी वालों का आंसर सही है। चलो जी अगला सवाल देखो पूछा गया है आपसे कि दीपक हुड्डा का संबंध किस खेल से है? Deepak Hooda is related to which sport? जो दीपक हुड्डा है इनका संबंध किस खेल के साथ है या किस खेल से संबंधित है? तो जो दीपक हुड्डा है यह देखो संबंधित है क्रिकेट से। क्या होता है सही आंसर? Option D cricket. चलो जी अगला सवाल यहाँ पे आपका 20 नंबर सवाल है देखो कि जोजिला दर्रा कहाँ स्थित है? Where is Zojila pass located? जो जोजिला दर्रा है ये कहाँ स्थित है? देखो नाथुला दर्रा पूछा गया, जोजिला दर्रा पूछा गया, तो दर्रा से जुड़ा हुआ सवाल आ रहा है। ये वाला टॉपिक सब लोग को पढ़ लेना है, मैंने पहले पढ़ाया हुआ है। जोजिला दर्रा याद रखिएगा जे एंड के जम्मू और कश्मीर में स्थित है, ठीक है। चलिए जी अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल आपको यहाँ पर देखो पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका देखो ये Shift-2 का पेपर में था कि वास्को डी गामा भारत कब आया? When did Vasco da Gama come to India? जो वास्को डी गामा है यह भारत कब आया है? सही जवाब क्या होगा? तो वास्को डी गामा देखो भारत आया है चौदह सौ अंठानवे में। डी वालों का जवाब सही है, डी वालों का आंसर जो है सही है। चलिए अगला सवाल पूछा गया है आपसे कि द्रौपदी मुर्मू कौन सी राष्ट्रपति हैं? Which president is Draupadi Murmu? जो द्रौपदी मुर्मू है ये कौन सी राष्ट्रपति हैं हमारी? याद रखिएगा सबसे पहले तो ये हमारी देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं, ठीक है। एस सी एस टी समाज से जो आती है पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं, एस सी एस टी वर्ग से कम्युनिटी से आती हैं, याद रखिएगा ये पूछा जा सकता है सवाल। और द्रौपदी मुर्मू कौन सी राष्ट्रपति हैं? तो ये पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल यहाँ पर देखो आपको दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपसे पूछा गया है अभी देखो कि कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? Where is Kanha national park located? Assam, Andhra Pradesh, Paschim Bengal या फिर मध्य प्रदेश। जो कान्हा नेशनल पार्क है यह कहाँ स्थित है? जो कान्हा नेशनल पार्क है ये किस राज्य में है? तो कान्हा नेशनल पार्क देखो आपका एमपी में है, मध्य प्रदेश में है। ये वाला क्वेश्चन मैंने सबको करवाया है राष्ट्रीय उद्यान वाला टॉपिक में, उसमें मैंने सबको बनवाया था, जाके वीडियो देखना, करवाया हुआ है मैंने। ई बुक जो हमारा दिया था आपको उसमें भी देखो ये वाला सवाल था, एक एक सवाल देखो पढ़ाए हुए छपे हैं आपके पेपर में। चलो जी अगला सवाल यहाँ पे देखो आपसे पूछा गया है कि अफगान की लड़ाई कब हुई? When did the Afghan war take place? ये हमारे ई बुक में प्राचीन भारत वाले सेक्शन में दिया हुआ है। अफगान की लड़ाई कब हुई थी? तो ये देखो हुई थी 1839 में। ए वालों का जवाब सही है, ए वाले जो है यहाँ पे सही है। चलिए अगला सवाल जो है आपसे 25 नंबर सवाल देखो यहाँ पर क्या पूछा गया है आपसे। 25 नंबर सवाल देखो आपका है कि जैव अपघट्य कौन सा है? Which is biodegradable. सही जवाब क्या होगा? जैव अपघट्य निम्न में से कौन से हैं? पशु पक्षी, पेड़ पौधे, ए और बी दोनों, डी में है नन ऑफ these. जैव अपघट्य कौन से होते हैं? तो जैव अपघट्य होते हैं देखो पेड़ और पौधे, ठीक है। ऑप्शन बी सही है, बी वालों का जवाब परफेक्ट है। चलो जी अगला सवाल यहाँ पे देखो आपका क्या पूछा है कि पेनिसिलिन की खोज किसने की?
Who discovered penicillin? तो पेनिसिलिन की खोज देखो की है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। ऑप्शन नंबर डी सही है, डी वालों का जवाब सही है। चलिए अगला सवाल आपसे देखो यहाँ पर क्या पूछा गया है, आपसे देखो पूछा गया है नागालैंड की राजधानी कहाँ है? Where is the capital of Nagaland. चलिए सही जवाब क्या होगा, नागालैंड की राजधानी कौन सी है? जल्दी से करोगे और सबको बताओगे नागालैंड का राजधानी क्या होता है। तो नागालैंड का राजधानी देखो कोहिमा होता है। ऑप्शन सी सही है, सी वालों का आंसर सही है। चलिए अगला सवाल देखो दिया हुआ है यहाँ पे, इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of book Indica. बहुत बार पढ़ाया हुआ है आप सबको, पुस्तक एवं लेखक वाला मैंने एक टॉपिक करवाया था, उसमें मैंने सबको बताया है, और जो हमारा ई बुक आपको दिया गया है उसमें भी ये वाला सवाल है जो आपने बाई किया था। इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो याद रखेंगे मेगास्थनीज हैं, ठीक है, ऑप्शन बी सही जवाब है। चलो जी अगला सवाल देखो आपसे पूछा गया है यहाँ पे कि हीराकुंड बांध कहाँ स्थित है? Where is Hirakud dam located? Orissa, Jharkhand, Bihar या फिर तमिलनाडु। जो हीराकुंड बांध है यह कहाँ पर स्थित है? तो हीराकुंड बांध याद रखेंगे उड़ीसा में है। कहाँ पर है, किस नदी पर है पूछा जाएगा तो याद रखिएगा महानदी, नदी का नाम है जिस पर स्थित है। सेम पढ़ाया हुआ सवाल है, मैंने आपको पहले पढ़ा रखा है, सेम सवाल देखो दिया हुआ है। चलो जी तीस नंबर सवाल है यहाँ पर देखो आपका यह सवाल पूछा गया है आपसे, क्या है कि भूरे रंग की ग्रंथि जो अमाशय के ऊपर पाई जाती है, भूरे रंग की ग्रंथि को क्या कहते हैं जो कि अमाशय के ऊपर पाया जाता है? तो वह भूरे रंग की ग्रंथि जो कि अमाशय के ऊपर पाई जाती है उसको यकृत बोलते हैं, ठीक है। क्या हो गया सही जवाब? तो ऑप्शन ए। चलिए जी सबको ही जल्दी से एक एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए अपने हर एक दोस्त तक। इसके साथ साथ सभी लोगों को जल्दी से क्लास को, सेशन को लाइक करना है, और जिनने भी अभी तक भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो किसका इंतजार कर रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दो। तो चलो अब मिलेंगे आपसे अगली शिफ्ट के क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत। और याद रखेंगे सभी कि सभी लोग ये तैयार रहिएगा शाम सात बजे, शाम सात बजे जो हम लोग Shift-1, इसके साथ साथ Shift-2 एंड आपका Shift-3 में जितना क्वेश्चन पूछा जा रहा है सभी को एक साथ बनाएंगे, और जो क्वेश्चंस रह गए हैं अलग अलग शिफ्ट के उनको भी करने वाले हैं। शाम सात बजे के लिए आप सबको तैयार रहना है।